हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? बच्चों आज हम अपना जो टॉपिक है bodyfluidsandcirculation, इसके नेक्स्ट लेक्चर की तरफ चल रहे हैं। बेटा पिछले लेक्चर में हमने फॉर्म्ड एलिमेंट स्टार्ट किया था और इसके अंदर बेटा हमने आरबीसीज और डब्ल्यूबीसीज को डिटेल में देखा था। जो हमारे रेड ब्लड कॉर्पसल्स और व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स हैं, इन दोनों को डिटेल में देखा था बेटा। इनके जो भी कंपोनेंट थे, इनका कंपोजिशन था, जो भी इनका फंक्शन था, सारी चीजें हम बात किए थे, है ना, डिटेल के अंदर बात किए थे उनकी। आज जो हमें स्टार्ट करना है बेटा वो हमें platelets के बारे में सीखना है। किसके बारे में बेटा? जो थर्ड फॉर्म्ड एलिमेंट है जिसका नाम है थ्रोम्बोसाइट्स, या फिर जिसको हम क्या बोलते हैं बेटा, platelets, है ना। ब्लड platelets के बारे में आज हमें सीखना है। तो देखते हैं बेटा platelets, या इसी को बेटा क्या बोलते हैं, थ्रोम्बो थ्रोम्बोसाइट्स, ठीक है, platelets या थ्रोम्बोसाइट। तो बच्चों बात यह है कि सबसे पहले हम ये बात करने वाले हैं बेटा इसका फॉर्मेशन कहां पे होता है। Platelets का फॉर्मेशन जो है हमारे बॉडी के अंदर बेटा, ह्यूमंस बॉडी में जो मेगा कैरियोसाइट सेल है, है ना, जो बोन मैरो की मेगा मेगा कैरियोसाइट सेल है बेटा, मतलब लार्ज न्यूक्लियस वाली जो सेल्स है बेटा, उनके अंदर फॉर्मेशन होता है किसका, platelets का, है ना। तो in megakaryocytes of bone marrow formed in in megakaryocytes of bone marrow. समझे बचवा कि नहीं समझे? अच्छा देखो, बोन मैरो की बेटा मेगा कैरियोसाइटिक सेल के अंदर फॉर्मेशन होता है किसका, platelets का। अच्छा, megakaryocyte of bone marrow, ठीक, इसको अंडरलाइन कर लेना, बड़ा जरूरी बात है बेटा। <coughs> अगर मैं शेप की बात करूं बेटा, शेप की बात करूं, platelets के शेप की बात करूं, तो platelets का शेप बेटा डिस्क शेप का होता है, ये डिस्क शेप हो सकता है या ओवल दिखाई पड़ सकता है, या फिर बेटा बाई कॉन्वेक्स हो सकता है, है ना। Disc shape, oval and biconvex, है ना, ऐसा कुछ शेप होता है बेटा। अगर मैं साइज की बात करूं, ये तो शेप है, ये तो क्या, क्या है बेटा, शेप है। अच्छा, साइज जरा कैसा होता है, कितना बड़ा बड़ा दिखाई पड़ता, बहुत ही बड़ा होता है, छोटकू सा होता है, कितना बड़ा होता है आप बताओ। अच्छा तो देखो इसका साइज जो है ना बेटुआ, दो से तीन माइक्रोमीटर इन डायमीटर होता है। कितना? दो से तीन माइक्रोमीटर होता है। Life span sir, life span, life span बताओ, है ना। आप तो डब्ल्यूबीसी और आरबीसी का बताए थे, इसका भी बता दो, ठीक है। लाइफ स्पैन देख लो बबुआ, life span, life span of platelets बेटा कितना हो सकता है? दो से पांच दिन जिंदा रहते हैं ये कौन, platelets, ठीक है। देखो, अच्छा अच्छा अच्छा, कुछ बातें और, कौन सी बातें भैया, कौन सी बातें, देखो अब आप क्या क्या सीख चुके बेटा। पहली बात तो हमने कहा कि ये जो platelets की सेल्स है बेटा, मेगा कैरियोसाइट, मेगा कैरियोसाइट आप बोन मैरो के अंदर फॉर्म होती है। शेप इसका बेटा डिस्क शेप हो सकता है, ओवल, वाई कॉन्केक्स, कॉन्वेक्स हो सकता है। साइज की अगर बात करें बेटा दो से तीन माइक्रोमीटर डायमीटर के अंदर होते हैं। लाइफ स्पैन दो से पांच दिन का लाइफ स्पैन होता है। अगर मैं इसकी काउंट की बात करूं कितना बेटा ये पाए जाते हैं, तो हम काउंटिंग देखते हैं बेटा, है ना, ये लगभग लगभग मान के चलो, है ना, अगर काउंट देखें बेटा, काउंट देखें platelets का तो वन पॉइंट फाइव टू लगभग लगभग मान के चलो थ्री पॉइंट फाइव या फोर के आसपास बेटा लाख पर एमएम, है ना। अगर ऐसे लगा दिए तो बेटा फिर इसको माइनस लगाने की क्या जरूरत है, हाँ ऐसे लिख लो, है ना, पर एमएम क्यूब ऑफ ब्लड। ठीक है कि नहीं ठीक है? मतलब बेटा अगर platelets काउंट की बात करें तो डेढ़ लाख से लगभग साढ़े तीन लाख इसका platelets काउंट होता है। क्रिटिकल काउंट कितना होता है, किसके बाद हम ये कहेंगे भैया अगर इससे कम हो गया ना बहुत बड़ी समस्या जनरेट हो गई। जैसे बेटा डेंगू वगैरह के केस में आपने जनरली सुना होगा platelets का काउंट बड़ा कम हो जाता है, होता कि नहीं होता? होता है। तो platelets का काउंट बेटा डेंगू वगैरह के केस में अगर कम हो जा रहा है तो वो कौन सा क्रिटिकल पॉइंट है जिसके बाद डॉक्टर कहता भैया अब तो मतलब है ना बहुत सीरियस मामला है, अगर अब आप इलाज नहीं करवाए बहुत दिक्कत हो जाएगी, ठीक है, आपको बढ़ाने की जरूरत है। तो लगभग बेटा फोर्टी थाउजेंड है ना, कितना क्रिटिकल काउंट जो होता है, क्रिटिकल काउंट होता है जो बबुआ देखो, क्रिटिकल काउंट कितना, forty thousand, forty thousand critical count होता है। अगर फोर्टी थाउजेंड है ना पर <coughs> एमएम क्यूब अगर हो जाए बेटा, तो इसका मतलब ये है कि अगर <coughs> इतना कम हो गया है, इसका मतलब ये है कि आप ना बहुत है ना खतरनाक तरीके से आपको डेंगू वगैरह हो रखा है, आप बीमारी के शिकार हो, इसलिए platelets काउंट डिक्रीज हो रहा है, है ना। अगर बेटा हम, अगर मैं फंक्शनिंग की बात करूं, अच्छा एक चीज और समझना है ना, जैसे फंक्शन की अगर बात आपसे करी जाए, अच्छा अगर न्यूक्लियस वगैरह की बात करी जाए, न्यूक्लियस नॉन न्यूक्लिएटेड होते हैं, ये जानते हो कि नहीं आप? नहीं जानते हो तो इसको भी लिख लो भैया, है ना, नॉन न्यूक्लिएटेड होते हैं, नॉन न्यूक्लिएटेड, न्यूक्लियस नहीं होगा, नॉन न्यूक्लिएटेड होंगे। अच्छा इनके अलावा अगर फंक्शन में पूछूं, फंक्शन आपको अगर पता नहीं है तो फंक्शन जान लो बेटा। <clears throat> फंक्शन के अंदर मैं ये कहना चाहता हूं बेटा कि जो ब्लड क्लॉटिंग के अंदर बेटा ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ना, ब्लड क्लॉटिंग। पहले तो ब्लड क्लॉटिंग आपको जानना चाहिए। ब्लड क्लॉटिंग के अलावा ये बेटा रिपेयर करते हैं एंडोथीलियम को, है ना, repair of endo, repairment of endothelium, है ना, एंडोथीलियम के रिपेयरमेंट में बड़ी मदद करते हैं ना, रिपेयर ऑफ एंडोथीलियम किसको बेटा? एंडोथीलियम को रिपेयर करते हैं। इतनी बातें आपको जाननी चाहिए platelets के बारे में। फिर से पूरी बात सुन लो बेटा, platelets जो फॉर्म्ड एलिमेंट बेटा हम पढ़ रहे थे आरबीसी डब्ल्यूबीसी, उसी के अंदर बेटा हम है ना तीसरा फॉर्म्ड एलिमेंट देख रहे हैं platelets. Platelets को थ्रोम्बोसाइट्स बोलते हैं। थ्रोम्बोसाइटोसिस के दौरान बेटा इसका फॉर्मेशन होता है। Formed in mega karyo mega karyocytes of bone marrow. Mega मतलब बड़ा वाला, कैरियोसाइट्स का मतलब किसकी बात कर रहे हैं बेटा? न्यूक्लियस की। ऐसी सेल जिनका न्यूक्लियस बड़ा सा है, बोन मैरो की वो सेल जिनका न्यूक्लियस बड़ा बड्डा सा है, उनके अंदर platelets फॉर्म होता है। शेप इसका डिस्क शेप, ओवल या बाइकॉन्वेक्स हो सकता है बेटा। साइज दो से तीन माइक्रोमीटर होता है। लाइफ स्पैन दो से पांच दिन होगा। काउंट डेढ़ लाख से साढ़े तीन या चार लाख के आसपास बेटा पर एम एम क्यूब आप ब्लड पाए जाते हैं। क्रिटिकल काउंट चालीस हजार से अगर हो जाए बेटा तो इसका मतलब क्रिटिकल काउंट पे पहुंच गए हो। फंक्शन ब्लड क्लॉटिंग में मदद करता है। Repairment of endothelium non nucleated होते हैं। समझ रहे हो? इतनी बात बेटा आपको जाननी चाहिए किसके बारे में? Platelets के बारे में। अब जल्दी से बबुआ एक काम करो, स्क्रीनशॉट ले लो, है ना, स्क्रीनशॉट ले लो। और हम अब बात किसके बारे में करने जा रहे हैं? ब्लड ग्रुप के बारे में बात करने जा रहे हैं, ठीक है, ब्लड ग्रुप के बारे में। हम्म, तो आपको अब किसके बारे में बात करनी है? ब्लड ग्रुप के बारे में। समझे कि नहीं समझे? हमें लगता है तुम लोग बड़े समझदार बच्चे हो, समझ तो जाते ही हो। चलो blood grouping, blood group, blood group क्या बला है बेटा ये? व्हाट इज ब्लड ग्रुप? होता क्या है ये? क्या होता है बबुआ? सुनो हम बताते हैं, आप देखो। जैसे अगर हमसे कोई पूछे कि सर आपका ब्लड ग्रुप क्या है, हम कहेंगे एबी पॉजिटिव। एबी पॉजिटिव जो ब्लड ग्रुप है बेटा, इसका मतलब क्या हुआ? अच्छा, पॉजिटिव नेगेटिव अभी भूल जाओ थोड़ी देर के लिए बेटा, वो आरएच फैक्टर से रिलेटेड है, उसको थोड़ा अलग रखते हैं। अभी ब्लड ग्रुप देखते हैं, ठीक है। आरएच, आरएच फैक्टर के बारे में बाद में बात करेंगे, पहले हम ब्लड ग्रुप देखते हैं। देखो, अगर हमने कहा कि हमारा ब्लड ग्रुप क्या है बेटा, एबी है, मान लो सपोज दैट एबी पॉजिटिव ऐसा है, लेकिन एबी अगर हमने कह दिया, ठीक है, एबी कह दिया, तो एबी कहने का मतलब क्या हुआ बबुआ? एबी कहने का मतलब ये हुआ कि जो हमारा आरबीसी है बेटा, उसके, उसकी सरफेस के ऊपर, हमारी आरबीसी की सरफेस के ऊपर बेटा एक विशेष प्रकार का एंटीजन मौजूद है। क्या मौजूद है बेटा? विशेष प्रकार का एंटीजन मौजूद है। उस एंटीजन की वजह से, एक एंटीजन नहीं दो दो एंटीजन मौजूद हैं, उस एंटीजन की वजह से बेटा हम ये कह रहे हैं कि हमारा ये पर्टिकुलर टाइप का ब्लड ग्रुप है, ठीक है। कैसे डिसाइड किया जाता है जरा सुनो। अच्छा, ब्लड ग्रुप की अगर हम बात करें तो लगभग आपको जैसे किसी का ए मिल सकता है, बी मिल सकता है, किसी का ए बी मिल सकता है, किसी का ओ मिल सकता है।
तीन तरीके के, दो तरीके के एंटीजन है बेटा। एक ऐसा ब्लड ग्रुप होता है जिसमें एंटीजन होता ही नहीं, तो उसको हम ओ बोल देते हैं। ओ का मतलब ओ नहीं, ओ का मतलब जीरो से है, ठीक है, कि कोई एंटीजन नहीं प्रेजेंट है आरबीसी के सरफेस पे बेटा, कोई भी एंटीजन है ही नहीं, ठीक है। सुनो जरा ध्यान से देखो, जैसे मान लो बबुआ देखो हम आरबीसी बना रहे हैं, ये एक बबुआ सी आरबीसी है, ये एक आरबीसी है, ये एक आरबीसी है, ये एक आरबीसी है। मान लो सपोज दैट हमने कह दिया, आप मान लो, है ना। देखो अगर बेटा इस आरबीसी के ऊपर, इसकी सरफेस के ऊपर बेटा जो हम एंटीजन की बात कर रहे हैं, एंटीजन के रूप में यहाँ पे अगर ए प्रेजेंट है, क्या प्रेजेंट है भैया, इनकी सरफेस पे ए एंटीजन प्रेजेंट है, सपोज दैट यहाँ पे बी प्रेजेंट है, यहाँ पे दोनों प्रेजेंट है और यहाँ पे कोई भी एंटीजन प्रेजेंट नहीं है। इसको बोलेंगे ब्लड ग्रुप ए, इसको बोलेंगे बी, इसको बोलेंगे ए बी। बेटा इस स्पेशल तरीके का एक स्ट्रक्चर दिखता है, जैसे जब, जब आ, मतलब एग्लूटिनोजन वगैरह बेटा इनको बोलते हैं, एंटीजन को एग्लूटिनोजन बोलते हैं बेटा, है ना। ये भी कहीं कहीं कई बार लिखा रहता है, तो आप ध्यान देना जरा, लेकिन आप एंटीजन याद रखो, ये जरूरी है। कैसे जो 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 सैंपल वगैरह चेक करते हैं बेटा, जो है ना ब्लड ग्रुप वगैरह पता करते हैं, कैसे पता करते हैं, क्या ऐसे ए और बी ऐसा ऐसा कुछ रहता है क्या, वहां पे ऐसे ए लिखा रहता है, बी ऐसे नहीं लिखा रहता बेटा, स्पेशल स्ट्रक्चर ऐसे प्रेजेंट होता है ना, ऐसे ऐसे करके है ना, ऐसे एक स्पेशल स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, ऐसे है ना, ऐसे करके है ना, ऐसे करके बी होगा बेटा, थोड़ा ऐसे फ्लैट टाइप होगा, ए होगा तो ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, है ना, इस तरीके से होता है, ठीक है। कुछ ऐसा स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है बेटा। ये जो है ना पैथोलॉजी, पैथोलॉजिकल वगैरह है ना चीजें जानते हैं, उन, उनको इस, इस सब बारे में जानकारी रहती है। आपको बेटा ये सब नहीं सीखना है, आपको केवल ये पता होना चाहिए अगर मैं किसी का ब्लड ग्रुप कह रहा हूं कि ये पर्टिकुलर ब्लड ग्रुप है तो क्यों है, एंटीजन की वजह से, इतना समझे। अब बेटा ये है कि अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए है, मतलब इसकी आरबीसी के सरफेस के ऊपर एंटीजन कौन सा है बेटा, ए एंटीजन है, तो इसकी plasma के अंदर जो बेटा आरबीसी के आसपास जो plasma होंगे बेटा, इसकी plasma के अंदर एंटीबॉडी भी तो कोई ना कोई होगा। अगर एंटीजन ए है तो बेटा एंटीबॉडी कभी भी ए नहीं होगा। एक चीज ध्यान रखना, किसी का ब्लड ग्रुप जो होगा मतलब वो उसका एंटीजन है और उसका अपोजिट एंटीबॉडी होगा उसके पास, वो वाला एंटीबॉडी बिल्कुल नहीं होगा। मतलब अगर हम कह रहे हैं बेटा कि ये ब्लड ग्रुप ए है, ब्लड ग्रुप ए है, तो इसके plasma के अंदर बेटा जो एंटीबॉडी होगा कौन सा वाला होगा, एंटी बी एंटीबॉडी होगा, एंटी बी एंटीबॉडी। समझे कि नहीं समझे? हमें लगता है तुम लोग समझदार हो, समझे होगे। अच्छा, अगर हमने कहा कि ये पर्टिकुलर ब्लड ग्रुप बेटा कौन सा है, ब्लड ग्रुप बी है, तो इसकी सरफेस के ऊपर तो बी एंटीजन प्रेजेंट है, इसकी plasma में बबुआ क्या प्रेजेंट होगा, इसकी plasma में प्रेजेंट होगा, देखो जरा, anti B antibody, sorry anti A antibody, anti A antibody. समझे कि नहीं समझे? अच्छा दूसरी चीज, दूसरी चीज, दूसरी चीज देखो, <clears throat> अगर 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 हमने कहा कि किसी का ब्लड ग्रुप क्या है भैया, किसी का ब्लड ग्रुप ए बी है, मतलब इसके पास दोनों ही एंटीजन है, दोनों ही एंटीजन है। इसका मतलब क्या हुआ बेटा, दोनों एंटीजन होने का मतलब ये हुआ कि इसकी जो plasma है बेटा, plasma के अंदर एंटीबॉडीज एक भी नहीं होंगे। होगा कि नहीं होगा आप लोग बताओ? अगर बेटा एक भी एंटीबॉडी होगा दिक्कत नहीं हो जाएगी? कौन सी दिक्कत होगी सर ये बताओ बेटा? एंटीजन अगर जो प्रेजेंट है वही वाली अगर एंटीबॉडी हो जाएगी, मार नहीं देंगे एक दूसरे को, काट मार कर लेंगे, हाँ, फिर दिक्कत हो जाएगी। इसलिए बेटा एंटी ए एब्सेंट होता, मतलब जो जो एंटीबॉडीज हैं बेटा, एंटीबॉडीज जो हैं <coughs> एब्सेंट होंगी, एब्सेंट होंगी इसकी plasma में भी कि ए बी ब्लड ग्रुप की plasma में एंटीबॉडीज एब्सेंट होंगी। अच्छा, ओ के बारे में जरा क्या कहना है बताओ। एक भी एंटीजन नहीं है, अगर एक भी एंटीजन नहीं बबुआ, अगर एक भी एंटीजन नहीं है तो इसका मतलब क्या है, एंटीबॉडीज दोनों होंगी। ब्लड ग्रुप ओ में हम ये कह रहे हैं बेटा, ब्लड ग्रुप ओ में देखो, ब्लड ग्रुप ओ में एक भी एंटीजन नहीं है तो इसकी इसकी आरबीसी की plasma के अंदर यहां पे बेटा देखो, हो हो हो, अरे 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 अरे, ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो, यहां पे आपको एक भी एंटीबॉडी नहीं दिखेगी, है ना। यहां पे सॉरी दोनों एंटीबॉडी दिखेगी। अरे हमने क्या बोल दिया भैया, दोनों एंटी ए एंड बी दोनों ही प्रेजेंट होंगे किसमें, ब्लड ग्रुप ओ में। समझ पाए कुछ, समझे? एक चीज बेटा, ब्लड ग्रुप की जो डिस्कवरी थी, कार्ल लैंडस्टीनर ने इसको डिस्कवर किया था। क्या नाम था बेटा, है ना, discovered by Karl Land S T I Steiner, Karl Landsteiner ने बेटा इसको डिस्कवर किया था, डिस्कवर्ड बाय कार्ल लैंडस्टीनर। हाँ हाँ देखो जरा, blood group discovered by Karl Landsteiner. अच्छा देखो ब्लड ग्रुप यहाँ पे जो हमने समझाया आपके समझ में आया हाँ कि नहीं आया? आ गया ना। अच्छा देखो एक चीज आपसे अगर हम पूछें बेटा कि कौन किसको ब्लड दे सकता है, कौन किससे ब्लड ले सकता है, ये कैसे पता चलेगा? हम्म ये कैसे पता चलेगा? सुनो सुनो, इसको बेटा जल्दी से बना लो, इसको मिटा दे, फिर आपको समझाते हैं, या यहीं पे यहीं पे किनारे इधर इधर समझा देते हैं ना, इधर समझा देते हैं बेटा। देखो जैसे ये ए है, ये बी है, ये ए बी है और ये ओ है। अब ये बताओ बेटा, अगर हम कहें ए को ब्लड देना है, किसको किसको ब्लड दे सकता है ए, किसको किसको दे सकता है ए? बेटा दो को दे सकता है। एक तो ए इटसेल्फ खुद को ब्लड दे सकता है, ए वाला ए को ब्लड दे ही देगा, हाँ बिल्कुल दे देगा। ए वाला बेटा ए बी को दे देगा, किसको दे देगा? ए बी को दे देगा, समझ रहे हो? हाँ, A B positive is universal acceptor होता है बेटा, रेसिपिएंट है ना, यूनिवर्सल रेसिपिएंट या यूनिवर्सल एक्सेप्टर बेटा जो होता है, जो रिसीवर होता है, सबसे जो ब्लड ले सकता है बेटा वो कौन होता है? बी पॉजिटिव होता है, है ना। तो ये तो सबसे ले सकता है, है ना। तो ए खुद को दे सकता है और ए बी को दे सकता है। अगर बी के बारे में हम पूछें बेटा किसको दे सकता है, बी खुद को दे सकता है और ए बी को दे सकता है, ठीक। अच्छा, अगर हम ए बी के बारे में पूछें, क्या ए बी किसी को दे सकता है? केवल खुद को, आओ किसी को नहीं भैया, आओ बदतमीज टाइप है यार, केवल खुद को दे सकता हूं, किसी को दे ही नहीं सकता, समझ रहे हो? अच्छा, अगर मैं ओ के बारे में कहूं, ओ के बारे में, ओ किसको दे सकता है? ओ बेटा बेचारा सबको दे देगा, इसको भी कहेगा तुम भी ले लो, तुम भी ले लो, इससे कहेगा भैया तुम भी ले लो, सबको दे देगा। लेकिन ये अगर कहें कि हम किसी से ले सकता है क्या, किसी से नहीं ले पाएगा, केवल बेटा खुद को दे पाएगा बस। अब ये जो हम आपसे बताए बेटा यहां पे, हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, इसका रीजन क्या है, इसका रीजन समझो। जैसे हमने कहा ए केवल खुद को ब्लड दे सकता है और ए बी को दे सकता है, अगर लेने की बात करें है ना, तो बेटा ये केवल खुद, खुद को, खुद का ब्लड एक्सेप्ट, मतलब जिसका भी ब्लड ग्रुप ए होगा वो ब्लड एक्सेप्ट करेगा, या फिर बेटा ये अगर देने की बात करें, अच्छा एक्सेप्ट बेटा खुद का कर सकता है, दूसरा ओ वाला इसको दे सकता है, उसका ब्लड एक्सेप्ट कर लेगा। अगर देने की बात करें तो ए बेटा खुद को दे सकता है और ए बी को दे सकता है, ठीक है। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, देखो जरा, जैसे बेटा मान लो किसी का ब्लड ग्रुप ए है, ब्लड ग्रुप ए वाले के अंदर बेटा उसकी आरबीसी की सरफेस पे एंटीजन कौन है, ए है, एंटीबॉडी कौन है, बी है। एंटी बी अगर एंटीबॉडी है बेटा, तो मान लो आपने जो ब्लड दिया है, जो ब्लड आपने दिया, मान लो बी वाला ब्लड आपने ट्रांसफ्यूज कर दिया ए वाले को, बी वाले के ऊपर बेटा एंटी ए एंटीबॉडी है कि नहीं, है कि नहीं, इसकी plasma के अंदर बेटा एंटी ए एंटीबॉडी है। अब सोचो अगर आपने बेटा ब्लड ग्रुप बी वाले का ब्लड ग्रुप बी वाले का ब्लड ए को ट्रांसफर कर दिया, ये वाला अगर इसको ट्रांसफर कर दिया तो होगा क्या, इसके पास एंटी ए एंटीबॉडी है और इसके सरफेस के ऊपर बेटा कौन सा एंटीजन है, एंटीजन ए है। ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे बेटा, हो जाएगा रिएक्शन और ये हो जाएगा क्लंपिंग ऑफ ब्लड हो जाएगी, पूरा पूरा ब्लड बेकार हो जाएगा बेटा, समझ रहे हो, पूरा पूरा ब्लड एकदम बेकार हो जाएगा बेटा, ये फ्लो, ब्लड का फ्लो ही रुक जाएगा, ब्लड ही बेकार हो जाएगा पूरा पूरा, समझ रहे हो, आदमी की डेथ हो जाएगी।
तो इसलिए कभी भी हम ये कहते हैं बेटा कि इसके पास अगर एंटी ए एंटीबॉडी और इसकी सरफेस के ऊपर एंटीजन ए है तो कभी इसको ब्लड, अच्छा सेम चीज इसके लिए एप्लीकेबल है। क्या अगर हम बी वाला ब्लड ग्रुप, अ, अगर मेरा मान लो ब्लड ग्रुप बी है बेटा और मैं किसी ए वाले से लेना चाहूं तो ले पाऊंगा? नहीं ले सकता। क्यों नहीं ले सकता? क्योंकि हमारे आरबीसी की सरफेस के ऊपर जो एंटीजन लगा है बेटा कौन सा एंटी बी एंटीजन है, <coughs> और जो ब्लड ग्रुप ए है बेटा उसकी सरफेस के ऊपर एंटीजन ए है लेकिन उसकी plasma के अंदर एंटी बी एंटीबॉडी है, और हमारा, हमारे पास एंटीजन कौन सा है? एंटीजन बी है। अगर इससे हमने ले लिया बेटा तो ये एंटी बी एंटीबॉडी आएगी, क्लंपिंग करेगी, बेकार कर देगी ब्लड को, समझ रहे हो? अच्छा ए बी की बात करें सर, ये तो सबसे ले सकता है, इसके बारे में कुछ बताओ, है ना। दे किसी को नहीं सकता, दे इसलिए किसी को नहीं सकता बेटा क्योंकि इसके पास एंटीजन ए बी है, इसको देगा, इसको देगा, है ना, तब भी इसके पास एंटी ए एंटीबॉडी है, खतरा है, गड़बड़ हो, गड़बड़ी होगी बेटा। लेकिन अगर हम एक्सेप्टेंस की बात करें, एक्सेप्टेंस चाहे इस, इस, इसकी बात करें, अगर इसको देगा बेटा, इसके पास भी, अ, अ, एंटीजन, एंटीजन ए है, एंटी एंटीबॉडी है ना, एंटीबॉडी भी है ना, दिक्कत ही होगी। अगर मैं एक्सेप्टेंस की बात करूं बेटा तो एक्सेप्टेंस के अंदर हम ये कह रहे हैं इसके पास एंटीबॉडी है ही नहीं। अगर एंटीबॉडी नहीं है तो रिजेक्शन नहीं है। मेरी बात समझ रहे हो? ये रिजेक्ट करने वाला कोई चीज है ही नहीं ना, रिजेक्ट करने वाला कोई चीज है ही नहीं। मतलब ऐसा है बेटा कि हम ना, हमारा एकदम ऐसे एबी वाला कहता है हमारा दिल एकदम खुला हुआ है, कोई भी आए सब आ सकते हैं, हम किसी को रोके टोकेंगे नहीं, है ना। ये सब किसी ना किसी के लिए है ना, भाला लेके खड़े रहते, तुम आओगे तुम्हें पहुंच देंगे, हम तुम्हें नहीं आने देंगे। ये कहता आ जाओ सभी आ जाओ, लेकिन अगर कोई मांगता कहता देंगे किसी को नहीं, है थोड़ा नालायक टाइप। लेकिन बेटा इसको नुकसान भी है बेचारे को। क्या नुकसान है सर? नुकसान ये बेटा कि इसकी plasma में एक भी एंटीबॉडी नहीं है। अगर एंटीबॉडी ए और एंटीबॉडी बी नहीं है तो बेटा बीमार भी ज्यादा पड़ते हैं बी वाले, समझ रहे हो? हाँ, बीमार ज्यादा पड़ते हैं, ठीक। अच्छा <clears throat> अगर ओ वाले की बात मैं करूं बेटा तो ओ वाला देखो, इसके पास, इसके पास एंटीजन एक भी नहीं है। अगर एंटीजन एक भी नहीं है बेटा तो एंटीबॉडी मतलब ए और बी दोनों है, दे तो सबको सकता है, लेकिन जब लेने की बारी आती है तो भैया दो दो लोग खड़े हैं बंदूक लेके, ए वाले भी बी वाले भी, जो आता है कहते मार के गिरा देंगे, आना नहीं गलती से, इसलिए कोई आता ही नहीं इसके पास, समझ रहे हो? किसी से नहीं ले सकता बेचारा, उन्हीं से ले सकता है, उन्हीं से ले सकता है जिनके पास इसके जैसा कुछ हो, मतलब जिनका ब्लड ग्रुप क्या हो, ओ हो, जिसके आरबीसी के सरफेस के ऊपर कोई एंटीजन ना हो और दोनों की एंटी, दोनों ही दोनों एंटीबॉडी, समझ रहे हो? उनसे केवल ले सकता है ओ वाले से। तो ये कहानी थी बेटा किसकी, ब्लड ग्रुप की, है ना, ये ब्लड ग्रुप की कहानी थी। अब आप एनसीईआरटी किताब बेटा चेक करोगे, एनसीईआरटी किताब के अंदर आपको एक चार्ट दे रखा है ब्लड ग्रुप का। <clears throat> ब्लड ग्रुप का बेटा एक चार्ट दे रखा है, इस चार्ट के अंदर आप देखना ध्यान से, इस चार्ट के अंदर बेटा आप देखोगे तो आपको, आपको यहाँ पे है ना ये, अ, ब्लड ग्रुप दिखाया गया है, A B, A B N O, antigens on RBC दिखाए गए हैं, antibodies on plasma, donor group दिखाया गया और <clears throat> डोनेट ब्लड टू, है ना, ये दिखाया गया है। इसको कहो तो हम बनाएं या आप एनसीईआरटी से पढ़ लेना। हमें लगता है बेटा आप एनसीईआरटी से इसको देख लोगे, ठीक है, इस चार्ट को देख लेना, बड़ा ही खूबसूरत सा चार्ट है, इसको देख लेना। मैं यही चीज यहाँ पे आपको समझा रहा था, ठीक है। आपके बुक में चार्ट बना है, जब आप नोट्स फ्रेम करना बेटा तो उसके अंदर ये चार्ट जरूर रख लेना, या नेक्स्ट टर्न पे अगर आप कमेंट के अंदर लिख देना सर आप बनवा दो, हम बनवा देंगे, कोई दिक्कत ही नहीं है। आपको दो चीजें याद रखनी चाहिए बेटा, जो कि है ना, जो कि मैं आपसे कहता रहता हूं कि जो अभी मैं आपसे कह रहा था बेटा, यूनिवर्सल एक्सेप्टर, अ, रेसिपिएंट और यूनिवर्सल डोनर, ये दोनों आपको पता होना चाहिए। तो है ना, यूनिवर्सल रेसिपिएंट कौन है, ए बी पॉजिटिव, और यूनिवर्सल डोनर कौन है, ओ निगेटिव, ये आप याद रखना। आज के लिए बेटा इतना ही रखते हैं, क्योंकि लंबा नहीं, नम-, अ, लेक्चर पे मैं बहुत लंबा नहीं करना चाह रहा हूं, क्योंकि बेटा आप लोग इतना ही छोटा लेक्चर रहता है, उसके बावजूद भी मतलब आप लोगों का वॉच टाइम इतना कम रहता है यार, कैसे लेक्चर बीच में छोड़ के चले जाते हो भाई। ये हमारी आपसे शिकायत है, लेक्चर पूरा देखा करें बेटा, है ना। अगर पूरा नहीं देखेंगे तो नुकसान है उसका, ठीक है, है ना। आप बेटा लेक्चर पूरा देखा करें, नोट्स फ्रेम किया करें अच्छे से, इसीलिए छोटा लेक्चर रख रहे हैं भाई, बड़ा रख, बड़ा नहीं रखते लेक्चर इसलिए कि आप लोग कम से कम है ना जो छोटा लेक्चर है वही पूरा देख ले जाओ, आपका नुकसान ना होने पाए। उसमें भी आप लोग है ना मतलब ये कर देते हो कि है ना पूरा नहीं देखते, ठीक है। तो ये हमारी आपसे शिकायत है, शिकायत को दूर करो, ठीक है। अगले, अगले टर्न पे जब मैं चेक करूं तो मुझे ये ना लगे भैया ये लोग हम, हमें पता चल जाता है कौन कौन बीच में छोड़ के आता है, हाँ तो पिटाई करेंगे हम ऑनलाइन पे आके, है ना। मोबाइल में घुस जाते हैं हम, हमें जानते हो कि नहीं, हाँ हम वायरस है बेटा, मोबाइल वोबाइल में घुस जाते हैं हम, है ना, ठीक है। तुम्हारे मोबाइल में घुस जाएंगे, कंटाप मार के आएंगे फिर तुमको वहीं जहाँ बैठे होगे, ठीक। तो इसलिए बहुत सिंसियर रिक्वेस्ट है बिटुआ कि लेक्चर बीच में मत ड्रॉप किया करो, है ना, पूरा लेक्चर देखा करो, ठीक। तो इस लेक्चर को यहीं तक रखते हैं बेटा, आप बने रहें वीडियो से, आप जो मोहब्बत दे रहे हैं बेटा, जो आप प्यार दे रहे हैं उसके लिए थैंक यू। आप ऐसे ही अगर हमें है ना सपोर्ट करते रहेंगे बेटा, हम बढ़िया बढ़िया लेक्चर्स ये सीरीज आपके लिए कंटिन्यू करते रहेंगे, ठीक है। Thank you very much.